सब्सक्राइब कीजिए Exams Hub के यूट्यूब चैनल को, क्योंकि यहाँ होती है केवल ज्ञान की बातें, आपकी एग्जाम की बातें सटीकता के साथ। CBSE कंपार्टमेंट एग्जाम जारी है और इस एग्जाम में शामिल होने वाले हर छात्र के मन में यही सवाल उठ रहा है कि अगर इस एग्जाम में हम पास भी हो जाएंगे तो क्या इस वर्ष किसी कॉलेज में एडमिशन ले पाएंगे? क्या हमारा एक बहुमूल्य वर्ष कोरोना की भेंट चढ़ने से बच पाएगा? छात्रों की इन्हीं समस्याओं को देखते हुए Supreme Court में एक याचिका दी गई है। कोर्ट ने इस पर क्या कहा है, आइए इस पर एक नज़र डालते हैं। अगर कंपार्टमेंट एग्जाम को लेकर आपके मन में कोई सवाल हो तो आप फेसबुक या इंस्टाग्राम पर हमें डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन और आपके स्क्रीन दोनों ही जगह मौजूद है। लगभग ढाई लाख छात्र इस वर्ष CBSE कंपार्टमेंट एग्जाम में शामिल हो रहे हैं। ऐसे में अगर CBSE द्वारा कंपार्टमेंट एग्जाम के रिजल्ट डिक्लेयर करने से पहले कॉलेजों में एडमिशन बंद हो जाता है तो लाखों छात्र इससे प्रभावित होंगे। इसी को ध्यान में रखते हुए Supreme Court ने UGC और CBSE को आपस में coordinate करने को कहा है। कोर्ट का कहना है कि कोरोना के कारण छात्रों के हितें प्रभावित नहीं होनी चाहिए, इसीलिए CBSE और UGC आपस में coordinate करें और कंपार्टमेंट एग्जाम के रिजल्ट डिक्लेरेशन और कॉलेजों में एडमिशन की डेट्स में समन्वय बनाएं। कोर्ट के सवाल पर UGC ने कहा कि कॉलेजों में एडमिशन के लिए Cut off date October का आखिरी हफ्ता हो सकता है, जबकि CBSE के वकील ने कोर्ट को बताया कि कॉपी इवैल्यूएशन में तीन से चार हफ्ते लग सकते हैं। जस्टिस एम खानविलकर के नेतृत्व में इस मामले की अगली सुनवाई 24 सितंबर को होगी। तब तक UGC के एकेडमिक कैलेंडर जारी करने पर रोक लगा दी गई है। परंतु कोर्ट के रुख को देखते हुए ऐसा प्रतीत होता है कि कंपार्टमेंट एग्जाम देने वाले छात्रों को अब कॉलेजों में इसी सत्र में एडमिशन लेने में कोई समस्या नहीं होगी।